नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज है 18 मार्च दिन सनिवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार में गड्मी में नहीं होगी बिचली की कमी भारत ने ऑस्ट्रेडिया को पांच विकेट से हडाया बिहार की राजधानी में जोटे सीटी इटी बीटी इटी अभ्यरती अचली बढ़ते हैं बिहार के अपता की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से गेल ने 120 पदों के लिए निकाली भरती अधिसूशना गेल गैस लिमिटेड ने जूनियर और सीनियर एसोसियेट समीत अने पदों के कुल 120 पदों के लिए रिक्रूट में नोटिफिकेशन जारी किया है इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो विविन पदों के लिए उसकी योगिता के नुसार कैटेगरी निर्धारित की गई है जिसे एक चुक अभ्यरती गेलगैस.com स्लैस करियर्स इन पर जाकर देख सकते हैं बता दे कि इसके लिए आविदन करनी के अंतिम तारिक 10 अप्रेल 2023 तक निर्धारित की गई है अपलाई करने के एक चुक कैंडिडेट्स को गेल की वेबसाइट गेलगैस.com पर जाकर लॉगिन कर आविदन करना होगा आविदन करने से पहले अभ्यर्थियों को सला दी जाती है कि वे आधिकारिक नोटिफिकेशन को अच्छी तरह पढ़ ले और उसके अनुरूप ही अपलाई करें बिहार की रासधानी में इन तीन जगों पर बनेगा फाइव स्टार होटल पहुँच जल्दी बिहार की रासधारी पटना के तीन जगों पर लगभग 900 करोर रुपे की लागसे फाइव स्टार होटल का निर्मान करवाया जाएगा पता दी कि पटना के जिन तीन स्थानों पर होटल का निर्मान किया जाना है उसमें गांधी मैदान, इंकम टैक्स, गोलंबर और आर ब्लॉक शामिल है आपकी जानकारी के लिए बता दे किसके लिए जून महीने में ग्लोबल टेंडर जारी किया जाएगा और फिर उसके बाद आई की प्रक्रियाश शुरू की जाएगी निर्धायत किये गए लक्षे केनुसार पतना के इन तीनों स्थानों पर फाइव स्टार होटल का निर्मान वर्स दो हजार सताइस तक पूरा कर लिया जाना है आपकी जानकारी के लिए बता दे ही गांधी मैदान के पास बाकीपूर बस पड़ाओ की जमीन पर बनने वाला फाइव स्टार होटल की गिंती पतना के सबसे उचे भवन में की जाएगी जो 22 मंजला भवन होगी और साथी करीब 3.5 एकर जमीन पर बनाई जाएगी बिहारे बत्रे में आजम बात करेंगे परिवा प्रनती के बारे में परिवा प्रनती का जर्म आजी के दिन 1983 में हुआ था यह एक भारतिय अभिनेत्री हैं जो मुख्य रूप से हिंदी सोप ओपेरा में दिखाई देती हैं जब वह स्कूल में थी तब वह एक डॉक्टर य बड़ी दूर से आए हैं और 2021 में वागली की दुनिया नई पीडी नए किसी चैसे कई हिंदी टीवी धाड़ावाहिकों के नाम शामिल है इसके अलावा परिवा प्रनती ने कुछ हिंदी फिल्मों में भी काम किया है जिसमें 2009 में वादा रहा 2011 में विद लव दिल्ली 2012 में तलास दा आंसर लाइस विदिन और 2019 में मरदानी 2 में अभिनाय किया है पुरवगनी वीरो के लिए CISF में इतने प्रतीशत आरक्षन की घोशना पुरवगनी वीरो के लिए किंद्रिय ग्रिह मंत्राले के दौरा किंद्रिय और दोग सुरक्षा बल अधिनियम 1968 के तहट बन पुरवगनी वीरो के पहले बैच के उमेद्वारो के लिए उपड़ी आईउस Сीमा पांच साल और अन्य बैचों के उमेद्वारो के लिए तीं साल तक की छूट दी जाएगी भिहार की राजधानी में जटे CTET-BTET अभ्यर्ती साथवे चरण की सिक्षक बहाली की मांग को ले करih बीचे दिन भिहार की राजधानी पटना के सरकों पड़ अलग-अलग जिलों से आई हजारों की तादाद में प्रारणबिक सिक्षक अभ्यर्ती नजर आए बता दे कि इस दोरान सभी सिक्षक अभ्यर्थी गुद्धा इसमिती पार्क से होते वे डाक बंगला पहुँचे जहां से वा विधान सभा जाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उसे दोरान पुलिस के द्वारा सभी अंदोलन काड़ीओ को खदेर दिया गया इसके साथी पुलिस के दोरा डंगला से इंकम टैक्स जाने के रास्ते को भी ब्लॉक कर दिया गया था मालुम हो कि सिक्षक अभ्यर्थियों का यह अंदोलन गांधी मैदान के गेट नंबर एक से सुरू होकर विधान सभा के लिए जाने वाला था जिसमें देश के जाने मानि गजल गायक और संगेत तलत अजीज और प्रतीभाशाली कलाकार मैतली ठाकुर समेथ कहीं कलाकारों की आवाजे सुनने को मिलेंगी बता दे किस तीन दिवश्य कारिक्रम के पहले दिन जाने की 22 मार्च को गायक जावेद अली और IPS अफसर आलोक र की जला मुख्याले नीजी एवं सरकारी स्कूलों समेथ कहीं जगब कारिक्रम आयोजित करनी की तयारी चल रही है मालम हो कि इस वर्ष्ट बिहार दिवस का विशय युवा सक्ती बिहार की प्रगती रखा गया है बिहार में साइबर क्राइम को लेकर EOU ADG ने कहा ये बिहार आर्थी कपराद इकाई के ADG नईयर हसनैन खान के दोरा साइबर क्राइम में हो रही बरहोतरी को लेकर कहा गया कि इस से देश में सबसे ज़ादा प्रभावित कोई राज्य है तो वह राज्य बिहार है उन्होंने बताया कि कोरोना काल के बाद साइबर क्राइम में लगबग 30 प्रतीशत की बरहोतरी हुई है और ये बरहोतरी लगातार जारी है कोरोना काल के बाद अब तक इस मामलिस जुरे 22,000 सिकायते आ चुकी है उन्होंने कहा कि आर्थी कप्राद इकाई बिहार सरकार की नोडल एजनसी है इसे हैंडल करने के लिए हमारा साइबर क्राइम पूरी तरह से तयार है उन्होंने बताया कि इस चुनौती पर हमारे द्वारा काफी काम किया गया है और इस मुद्दे पर हमारा तीन तरह का डोल रहा है हम लोग लगा था लोगों को जागरूप करने और पुलिस अधिकारियों को ट्रेनिंग देने में लगे हुए हैं बिहार के 534 प्रखंडों में बनेंगे स्टेडियम कला संस्कृती एवं युवा विभाग के दोरा एक प्रस्विग्यपती जारी कर दी गई जानकारी के नुसार बिहार में खेल और खिलारियों को बढ़ावा मिल सके इसके लिए बिहार सरकार के दोरा राजिके सभी 534 प्रखंडों में इस स्टेडियम निर्मान की युकारी योजना बनाई गई है बता दे कि फिलार राजिके इन 534 प्रखंडों में स्टेडियम निर्मान को लेकर स्विकृतित दी जा चुकी है जिनमें 221 प्रखंडों में स्टेडियम का नर्मान हो चुका है वहीं बचे 222 प्रखंडों में से 27 प्रखंडों में 2022-23 में स्टेडियम के नर्मान की स्विकृति दी गई है आपके जानकारी के लिए बता दे कि बाकी प्रखंडों में इस्टेडियम के निर्मान को लेकर जमीन नहीं मिलने की कारण सुख्रित नहीं दी गई है बिहार में गर्मी में नहीं होगी बिजली की कमी बिहार में इस बार बरती गर्मी के बीच लोगों को बिजली की कमी नहीं होगी बता दे के इसके लिए बिजली आपूर्ती कम्पनियों के ओर से हिट वेव आक्शन प्लान तयार किया जा रहा है और उसके लिए तैयारी अभी शुरूप कर दी गई है उर्जा विवा के प्रधान सचीव सह पावर होल्डिंग कमपनी के CMD संजीव हंस के दोरा देगए नर्देश के अनुसार राजी के उन सभी ट्रांसफॉर्मर को बदलने और 63 कवी ट्रांसफॉर्मर को 100 कवी ट्रांसफॉर्मर में अपग्रेट करने की कोशिश की जा रही है जो खड़ाब है बता दे कि इन सभी कामों को मार्च तक पूरा किये जाने का लक्षे रखा गया है इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि सरकारी विभागों में एसी का सही इस्तमाज सुनिचित करना होगा वहीं आम लोग भी गर्मी में एसी 25 डिग्री सलसियस पर ही चलाने का प्रयास कर इसके साथ ही प्रात्मिक स्वास्ते उतकेंत्रों और पतालों में भी पिजली पूर्ति का खास ध्यान रखा जाएगा बिहारी परेटर में आज हम बात करेंगे जलालगर किला के बाड़ी में जलालगर किला भारत के बिहार राजी के पुर्णिया जले में इस्तत एक लगभग 300 वर्ष पुराना दुर्ग है जो वर्तमार में खंडर स्थिती में है या पुर्णिया नगर से लगभग 20 किलो मीटर उत्तर में है पता दे कि इसके लिए को सेफ खाने बढ़वाया था जो 1722 में पुर्णिया के नवाब थे यह किला आकार में चौकोड है और इसमें बहुत उचे दिवार है ऐसा कहा जाता है कि नेपाली लुटेरियों से बचने क लिए यह दिवार उजा किया गया था इसके लिए के चारों तरफ चार गेट है जिसके अंदर बहुत बढ़ा छेतर है जहां पर हजारों की संख्या में घुरसवार सहनाई रुका करती थी माना जाता है कि सिमांचर में हिंदू-मुसलिम भाई-चाड़ा का यह किलाम विश सिक्षक बरना चाहते है तो यह खबर आपके लिए है बता दे कि बीते दिन बिहार विधान सभा में राज्य के सिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंदर सेखर के द्वारा सवाल का जवाब देते वे कहा गया कि राज्य के हाई स्कूलों में सिक्षकों की नियुक्ति वरस 2023 तक य सिक्षक नियुक्ति नियामावाली में यह विवस्था जोंडिक अप्रयास होगा इसके साथ ही उन्होंने नियोजिस सिक्षकों को चिकिस्टा अवकास की स्ography से जुरे प्रश्ण पर जवाब देते वे कहा कि चिकिस्टा अवकास की स्विक्रति का कोई प्रस्ताव विचार गया नवादा नारंदा सहित बिहार के 28 जिलो में मध्यम बारिश होनी की संभावना है इस दोरान गोपाल गंज पुर्वी पश्मी चमपानन सारन छप्रा सहित 10 जिलो में हलकी बारिश होगी मौसम विभाग ने गया भब हुआ और अंगाबाद रोहतास नवादा बांका जमुई में कुछ स्थानों पर 40-50 किलो मीटर की रफ्तार से हवाई चलने का अलर्ट जारी किया है में गरजन और बिजली गिनने की भी आशंका है इसका असर राजे के अन्य हिस्सों में भी दिखाई देगा पारिश और तेज हवाओ की वज़ा से सबे जिलो में तापमान में 5 डिग्री तक गिरावट होने के आसार है हाला कि 5 दन बाद फिर से ही तापमान ये जिग्री होगी विश्यविद्यालियों में CBCS के तहत होगी पढ़ाई बिहार के विश्यविद्यालियों में अब 24 बेस्ट क्रेडि सिस्टम यानी की CBCS के तहत सनातक की पढ़ाई को लेकर रोड मैप तयार किया जा रहा है CBCS को बिहार के विश्य विद्यालियों में लागू करने के लिए उच्छतर सिक्षा परिसद ने राजेपाल को प्रस्ताओ भेजा है साथी परिसद ने या आग्रह भी किया है कि इस कारिक्रम को प्रदेश के सभी विश्य विद्यालियों में लागू किया जाए नई सिक्षा नीती तहत यह विवस्था की गई है किसना तक की पढ़ाई के दोरान आप एंट्री या फिर एक्जिट कर सकते हैं ऐसे भी पार्टिक्रम में बने रहने तक की समयावधी के दोरान विद्यार्थी को उनके अंकिया फिर जरूरी सर्टिफिकेट दिये जाने का प्रापधान होगा CBCS को लागो करवाने को लेकर UGC ने भी गाइडलाइन जारी किया है हाला कि उसे लागो करवाने की जब्मेदार राज्यो को दिया गया है एक कॉल कर एजन को घर बढ़ा कर रिचार्ज करवा है स्मार्ट मीटर साउथ बिहर जिलो में रहने वाले स्मार्ट मीटर के वैसे उभोकता जो बिजली कमपनी के काउंटर पर या नीजी मोवाइल रिचार्ज दुकानों पर जाकर स्मार्ट मीटर रिचार्ज करवाते हैं या पोस्ट पेट बील जमा करते हैं उन्हों वोकताओं के लिए बिजली कंपनी के दोरा एक नई सुवधा औरेंज एप की शुरुवात की गई है जिसकी मदद से वोकता केवल एक कॉल करके घर बैठे मीटर रिचार्ज और बिजली बिल जमा कर सकेंगे बता दे के इसके लिए एक फोन नंबर 6262642222 जारी किया गया है जिस पर वोकता को वोकता संख्या मेसज करना होगा और फिर एजेंट वोकता के घरा कर उनके मीटर को रिचार्ज कर देंगे या सेवा वोकताओं को 24 घंट मिलेंगी वही सैब की मदद से रिचार्ज या बिजले बिल चुकाने पर वोकता को अतरिक्त पैसे नहीं देने होगे वोकताओं को केवल रिचार्ज करने या पोस्पेड मीटर का बिल जमा करने का पैसा देना होगा राजे सरकार से बिना एनोसी वाले स्कूलों का टीसी नहीं होगा माने सक्षा विभाग के ओर से राजे सरकार से बिना एनोसी वाले स्कूलों को लेकर दिशा नर्देश जारी करते वे कहा गया है कि ऐसे स्कूलों का ट्रांसफर सर्टिफिकेट यानि की टीसी का कोई माने यानि कि इन स्कूलों के टीसी पर छातर दूसरे स्कूलों में अनमिशन नहीं ले सकते हैं। नालंदा में सराब के खिलाफ अभियान एक तरफ जहां बिहार में सराब तसकर बाज नहीं आ रहे तो वहीं दूसरी पुलिस और उतपाद विवाग की टीम के दौरा भें तसकरों पर नकेल कशनी की जीत और कोशिश की जा रहे हैं। दिवाग के टीम के दौरा कुल 12 धंदे बाजो और 23 नशेरी को अपनी गिरफ में लिया गया है उतपाद के इंस्पेक्टर। रान अरेश महतो के दौरा दी गए जानकारी के नुसार छापेमारी के दौरान 30 लीटर्स चुलाई सराब और 3000 किलो ग्राम अवैद किन्वित जावा महुआ को विनिस्ट किया गया है। दिव्यांगों के लिए सरकारी योजना का फाइदा लेने का नियम बदला। पाइदा लेना चाहता है तो उन्हें एक अप्रैल 2030 से जरूरी रूप से केंद्र सरकार दौरा चारी दिव्यांग जनों के लिए विसस्ट पहचान पत्र संख्या का उलेक करना होगा। पुर्णिया पहुचने के बाद सबसे पहले उन्हें पुर्णिया के इंद्रा गांधी स्टेडियम में गार्ड ओफ ओनर दिया गया। इसके बाद उनका काफिला पुर्णिया के सरकेट हाउस पहुचा जहां उन्होंने यादिकारियों के सास समिक छा बैठक कर दस लाभार्थियों को बासगीत पर्चा भी दिया। इसके बाद राजेपाल रानी पत्रा पहुचे जहां उन्होंने जैवी खेती कर रहे किसान शर्सी भूशल सिंग के खेतों का निरिक छन किया। लोग सभाथ चनाओ के दौरान उनकी पार्टी की नजर किन किन राजियों के लोग सभाथ सीटों पर बनी हुई है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पांच विकेट से हडाया। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वंडे सिरीज का पहला मुकाबला मुंबई के वानखिरे स्टेडियम में खेला गया। बता दे कि भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पांच विकेट से हडा दिया है। जवाब में भारत ने 49.5 ओवर में पांच विकेट गवाकर लक्षे हाशल कर लिया। केल राहुल ने लैमे वापसी की और बहतरीन बल्लेबाजी करते वे 91 गेंडों में 75 रन की नाबाद पारी खेली। उनके अलावा रविंदर जड़ेजा भी 45 रन बनाकर नाबाद रहें। दोनों के भी छटे विकेट के लिए 108 रन की नाबाद साज़ेदारी हुई। इस जीत के साथ भारत ने ऑस्ट्रेलिया पर तीन मैचों की वंडे सरीज में एक शुनी की बहत हासिल कर ली है। लेकिन आपको बता दे कि यह सुविधा आपको केबल ऑनलाइन अब्डेट करवाने पर ही मिलेगी। ऐसे में आप इसका फाइदा उठा सकते हैं। हाला कि अगर आप फिसिकल काउंटर पर जाते हैं तो आपको इस काम के लिए पैसे चुकाने होंगे। लेकिन ओनलाइन के लिए भी यह सुविधा केबल 14 जून 2023 तक ही उपलब्द रहेगी। भारत के दियाज में आज की तारीक है बेहत कास। 1914 में अंतराश्री नयाले के पुर्व अध्यक्ष एवं भारत के पुर्व मुख्य चुनावस आयुक्त रह चुके नागेंदर सिंग का जन्हुआ 1934 में आजाद हिंद फोच के अधिकारी गुर्बक सिंग धिल्लो का जन्हुआ 1934 में हिंदी सिनेमा जगत के प्रसद अभी निताओं में से एक ससी कपूर का जन्हुआ हिंदी सिनेमा की जानी मानि गाई का राज कुमारी दूवी का 2000 में निधन हुआ प्रसद मराठी विद्वान नारायन सास्त्री मराठी का 1956 में निधन हुआ वारल कर में आज हम बात करेंगे पी एम मुफ्त लैप्टॉप योजना के बारे में सोचल मीडिया पर कहीं सुचनाए वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है इसी करें में आज हम बात करेंगे पी एम मुफ्त लैप्टॉप योजना के बारे में दरसल पी आई बी ने अपने टूइट में लिखा है कि सोचल मीडिया पर एक नोटस प्रशारित होड़ा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार प्रधान मंत्री मुफ्त लैप्टॉप योजना 2023 के तहत युवां को मुफ्त लैप्टॉप दे रही है पी आई बी ने अपने टूइट में आगे लिखा है कि नोटीस फेक है भारत सरकार एड़ डरेट एड्यू में अफ इंडिया के द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है वाटसेब यूजर्स को जल मिलेगा संदेशों को एडिट करने का फीचर शोशल मेडिया प्लाटफॉर्म वाटसेब कते तोर पर अभी भी एक फीचर पर काम कर रहा है या फीचर यूजर्स को आई ओएस बीटा पर संदेशों को एडिट करने की अनुमती देगा WA बीटा इन्फो की रिपोर्ट के नुसार लेया फीचर यूजर्स को किसी भी गलती को ठीक करने या मूल संदेश में कोई अतरिक्त जानकारी शामिल करने के लिए अपने संदेशों को एडिट करने के लिए 15 मिनट तक का वक्त देगा इस फीचर पर फिलहाल काम चल रहा है और बीटा टेस्टर के लिए जारी करने के लिए तयार नहीं है रिपोर्ट में आगे उल्ले किया गया है कि कंप्री अप्रिकेशन के भविश्य के अपडेट में एक फीचर भी ला सकती है जो यूजर्स को मीडिया कैप्शन एडिट करने की अनुमती देगा इस एक्सप्रेस में होता है मरीजो का फ्री इलाज कड़ी बहुत दूर दराज के मरीजो को अच्छा इलाज मल सके इसके लिए इंडियन रेलवे किंद्रिय स्वास्ति मंत्राले और इंपक्ट इंडिया फाउंडेशन की मदद से एक लाइफ लाइफ लाइन एक्सप्रेस ट्रेन की शिरुवात की गई है बता दे कि इस ट्रेन की खास बात या है किसमें इलाज की सुधा तो मौझूद होगी साथ ही इस ट्रेन में ऑपरेशन की भी सुधा उपलब्ध होगी आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस ट्रेन में कुछ साथ डिब्बे है जिसमें तीन ओपरेशन थेटर है इसके लावा इस्ट्रेन में मरीजों के परिजनों की भी रुखने की विवस्ताग की गई है मिर जानकारी के नुसार स्ट्रेन में आँख, कान, पैड, कटे-फटे ओट, दाथ का इलाज, गर्दन और स्टन, कैंसर का इलाज और ऑपरेशन भी होता है स्ट्रेन में इलाज करने के लिए हर विवाद के विशेशगे डॉक्टर भी मौजूद होंगे मालमोग स्ट्रेन में सभी इलाज विल्कुल मुफ्ट में किया जाता है बीता दिर माल्वराप पूछे का सवाल का, आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपने जवाब हमें अमारे कामेंट सेक्शन बौक्स में लिखकर दिया था इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है आपके छेत्र का मौसम कैसा है आपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षिन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहें चल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहें तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद